जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका सेल्फ study क्लासेस विश्वमित जैन यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम एक नई trick लेकर के आए हैं, आप trick देखेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है, ठीक है। खोज और खोजकर्ता है ना, आविष्कार और आविष्कारक के बारे में यहाँ पर आज हम पढ़ने वाले हैं। जो भी हमारे नए साथी हैं, जो हमारी trick से परिचित नहीं है, वो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को जरूर दबाना है, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण trick है दोस्तों, आपको कोई कोड याद नहीं करना है, आपको कुछ भी याद नहीं करना है, आपको सीधे परीक्षा में बैठना है और आपको trick याद आएगी। ऐसी trick आज हम आपको बताने वाले हैं। पहले आपसे टेस्ट करवाएंगे, फिर आपको trick बताएंगे, याद करवाएंगे। पहला प्रश्न है आपका, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? दो सेकंड है आपके पास, उत्तर आपको बताना है। तब आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, जे जे थॉमसन ने की थी। किसने की थी? जे जे थॉमसन ने। अब एक चीज यहां पर आ जाओ थोड़ा सा, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉन मतलब यहां पर देखो, इलेक्ट्रॉन से आपको क्या समझ में आता है, थोड़ी सी फीलिंग होगी हो इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रिक। और यहां पर आपको इलेक्ट्रिक वायर दिख रहा है। इस बच्चे ने क्या किया, इस इलेक्ट्रिक वायर को पकड़ लिया और इसकी सांसें क्या हो गई, थम गई, इसकी सांसें थम गई। तो इलेक्ट्रॉन की खोज कौन करेंगे, थॉमसन करेंगे कि नहीं करेंगे? क्योंकि इलेक्ट्रिक वायर पकड़ा, इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रिक, और इलेक्ट्रिक वायर पकड़ लिया, आप भी पकड़ोगे तो आपकी भी सांसें थम जाएंगी। तो थॉमसन, थॉमसन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। याद रख लेना है आपको, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी, थॉमसन ने की थी, ठीक है। याद हो रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला देखते हैं दोस्तों, क्लोरीन की खोज किसने की? क्लोरीन, क्लोरीन से क्या हो जाएगा आपका, किलो बन रहा है यहां पर, किलो, 50 किलो क्लोरीन। अब आपको हिंट दे दी मैंने, आप जल्दी से बताएं दो सेकंड में। तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा दोस्तों सीले, सीले है ना। अब यहां पर देखो जरा, मैं बोलूं आप मेरे पास आए कि सर मुझे 50 किलो शक्कर दे दो, मैंने बोला मैंने 50 किलो शक्कर तौल दी है, अब बोरी को सीले और ले जा, बोरी को सीले और ले जा, कितने किलो, किलो से क्या हो जाएगा क्लोरीन, किलो से क्लोरीन और सीले है ना। मैंने 50 किलो, 50 किलो बोरी में शक्कर भर दी है, सीले और ले जा, सीले और ले जा। तो क्लोरीन की खोज सीले, याद रख लेना, किलो, किलो से किलो शक्कर याद आ जानी चाहिए आपको, ठीक है। अगला आपका है बारूद की खोज किसने की थी? आप बोलते हो सर बारूद लगी है, सिर्फ चिंगारी की देर है, वो ही है ये बारूद। बारूद की खोज किसने की थी आपको बतानी है, किसने की थी? दो सेकंड है आपके पास।
तब आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रोजर बेकन। किसने की थी? रोजर बेकन ने। यहां पर देखो ये जो बारूद है ये रोज बिकना है, रोज बिकना है। मैं आपसे पूछूंगा बारूद कब बिकना है, आप बोलोगे रोज बिकना है। बारूद कब बिकना है, आप बोलोगे रोज बिकना है। तो बारूद की खोज रोजर बेकन, रोज बिकना है, रोजर बेकन। ठीक है, याद हुआ हो तो लाइक जरूर कर देना। ठीक है दोस्तों, आप भी अटेंड कर सकते हैं Free Live Classes और फ्री टेस्ट सीरीज। दोस्तों कैसे करेंगे आप? तो दोस्तों Unacademy लाया है आपके लिए Free Live Classes और फ्री टेस्ट सीरीज। दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, यानी कि इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो आप इस प्रकार से इंस्टॉल कर सकते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको अपने ईमेल नंबर से या फोन नंबर से यहां पर क्या करना है, लॉग इन करना है। उसके बाद आपको यहां पर दोस्तों Free Live Classes जो है अटेंड करनी है, जो आपको बहुत सारी मिलने वाली है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना है Unacademy लर्निंग ऐप, जिसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है। ठीक है, अब दोस्तों यहां पर जब आप लर्निंग ऐप, अ, डाउनलोड कर लेते हैं, इंस्टॉल कर लेते हैं, तो यहां पर फ्री आपको लाइव क्लास मिलती है, साथ ही डेमो क्लास भी मिलती है, उसमें फ्री डेमो क्लास और दोस्तों आपकी लाइव क्लासें मिलती हैं। ठीक है, और यहां पर आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर किए जाते हैं। और दोस्तों ऑनलाइन लाइव क्लास में आपके लिए स्कोर कार्ड भी प्रोवाइड किया जाता है अगर आप ऑनलाइन लाइव टेस्ट देते हैं, और उसका एनालिसिस भी आपको दिया जाता है। ठीक है, और दोस्तों यहां पर आप जब करते हैं तो आपको क्या करना है कि यहां जैसे आप किसी भी टेस्ट सीरीज को आप दे रहे हैं, कोई भी टेस्ट सीरीज आप लगा रहे हैं, तो टेस्ट सीरीज में अगर कोई आपको डाउट्स लगता है तो आप चैट के माध्यम से वो डाउट आपके क्लियर कर सकते हैं। Unacademy में आपको टॉप एजुकेटर द्वारा वो डाउट क्लियर किया जाएंगे। साथ ही साथ ही दोस्तों यहां पर आप देख रहे हैं कि यहां से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो पीडीएफ की भी आपको नोट्स भी मिलेंगे। साथ ही और साथ ही दोस्तों यहां पर जो मॉक टेस्ट होगा इसमें आपके क्या हो जाएगा कि आपका जो आपकी परफॉर्मेंस होगी, जो आपके डाउट्स होंगे, है ना, वो यहां पर उसका सॉल्यूशन किया जाएगा। और दोस्तों जो भी आप टेस्ट दे रहे हैं उसका एनालिसिस आपके लिए बिल्कुल फ्री में मिलेगा। और साथ ही दोस्तों यहां पर आपके बहुत सारे MP PSC, Vyapam, पुलिस आदि सभी एग्जाम से संबंधित आपको यहां पर टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध होने वाली है। ठीक है, तो बहुत ही फायदे की ऐप है, आप अभी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करेंगे दोस्तों। और यहां पर हम बात करें कि अभी तक तो हम देख रहे थे फ्री क्लास और प्लस क्लास, है ना। अभी फ्री क्लास के बारे में हमने देखी कि कितने सारे फायदे आपको फ्री क्लास में भी हैं। ठीक है, तो प्लस क्लास और फ्री क्लास, प्लस मतलब पेड क्लासें कुछ ऐसी होती हैं दोस्तों, है ना, जिनको आपको खरीदना पड़ता है, उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। फ्री क्लास की बात करें तो यहां पर आपको लिमिटेड सिलेबस कवर्ड किया जाएगा, है ना। यहां पर आपको दोस्तों लिमिटेड क्या होंगे, प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। यहां पर आपको पीडीएफ नोट्स भी लिमिटेड मिलेंगे और डाउट सॉल्यूशन भी आपको लिमिटेड ही मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर बात करें प्लस क्लास की तो यहां पर कंप्लीट सिलेबस आपका कवर्ड किया जाएगा, साथ ही अनलिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट दिए जाएंगे, अनलिमिटेड पीडीएफ, पीडीएफ नोट्स दिए जाएंगे और दोस्तों ऑल डाउट आपके जो है सॉल्व किए जाएंगे, क्लियर किए जाएंगे, वो भी एमपी के टॉप एजुकेटर के माध्यम से, ठीक है। अगला देखते हैं दोस्तों, ऐसे ही फनी वीडियो आप तक आएंगे, लाइक करके शेयर जरूर करना। मलेरिया की चिकित्सा की खोज किसने की थी? मलेरिया, मलेरिया सभी लोगों को होता है, है ना, मच्छर काटते हैं तो मलेरिया हो जाता है, एडीज मच्छर, है ना। तो बताना है दो सेकंड में आपको, तब आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों रोनाल्ड रॉस। मलेरिया की खोज किसने की थी? रोनाल्ड रॉस ने। अब आपको अगर मलेरिया हो जाए, भगवान ना करे, तो आप क्या करोगे? रोने लगोगे और आपको कुछ भी रॉस नहीं आएगा, ना खाना रॉस आएगा, ना किसी से बात करना रॉस आएगा। मलेरिया की चिकित्सा की खोज कौन करेंगे? रोनाल्ड रॉस। कौन करेंगे? रोनाल्ड रॉस। क्योंकि मलेरिया हो गया तो रोने लगोगे और कुछ भी रॉस नहीं आएगा, तो रोनाल्ड रॉस। दोस्तों याद हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, रोनाल्ड रॉस आपको याद हो गया होगा। दोस्तों बताना है अब आपको पोलियो की वैक्सीन की खोज किसने की थी? आपने भी पोलियो की दवाई पी होगी छोटे में, है ना। वो लोग आते थे, बोले आ करो और डाल दी एक बूंद, है ना, जिंदगी के लिए दो बूंद। पोलियो के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं हाल ही में कौन है? अमिताभ बच्चन साहब हैं। और पोलियो की वैक्सीन की खोज किसने की थी, ये चीज हमें बतानी है। तो आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? हो जाएगा दोस्तों साल्क। क्या हो जाएगा? साल्क। अब साल्क से क्या बनेगा? साग, साग सब्जी, है ना, साग सब्जी। पहले क्या करते थे, इस प्रकार से पिला देते थे, बोलो आ करो और पिला दी। अब हमें साग सब्जी में पिला, साग सब्जी में खाना है। क्या में खाना है? साग सब्जी। बोले सर अब हम पिएंगे नहीं, अब तो हम साग सब्जी में खाएंगे। क्या? पोलियो। तो पोलियो की खोज साल्क ने की थी। अब हम पिएंगे नहीं, हमें काय में खाना है, अब साग सब्जी में खाएंगे। तो पोलियो की वैक्सीन की खोज किसने की थी? साल्क ने। अब याद हो गया होगा आपको, ठीक है। देखें टीबी की चिकित्सा की खोज किसने की थी? दोस्तों टीबी यानी कि क्षय रोग, है ना, तो टीबी की चिकित्सा की खोज किसने की थी? दो सेकंड दिए जाते हैं आपको। तो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों रॉबर्ट कोच। रॉबर्ट कोच ने की थी टीबी की चिकित्सा की खोज। आपने बिल्कुल सही आंसर बताया। यहां पर देखो, अब कोच से आपको याद नहीं आया कि सर आजकल रेलवे में स्मार्ट कोच लगने लगे हैं जहां पर टीबी भी उपलब्ध है। क्या लगने लगे? Smart coach. यहां पर देखो ये स्मार्ट कोच है, यहां पर टीबी भी सब उपलब्ध है। तो टीबी की जो वैक्सीन है इसकी खोज कौन करेगा?
कोच ही होगा ना कोई कोच, तो रॉबर्ट कोच, इस प्रकार से याद कर लेना, ठीक है। टीबी की चिकित्सा की खोज की थी किसने? रॉबर्ट कोच ने। अब टीबी कोच में भी लगने वाले लगे हैं, रेलवे कोच में, तो इस प्रकार से याद करना है। अगला देखो, टाइफाइड की जो जीवाणु है इसकी खोज किसने की थी? टाइफाइड, मोतीझरा बोल देते हैं इसको, मोतीझरा आपको कभी हुआ हो, है ना, या किसी को हुआ हो आपको पता होगा तो जल्दी से बताएं, दो सेकंड दिए जाते हैं आपको। तब आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों रोबर्थ। टाइफाइड के जीवाणु की खोज किसने की थी? रोबर्थ ने की थी। अब यहां पर आ गया बर्थ, क्या आ गया? बर्थ। हम बोल देंगे कि आपका बर्थ क्या है, तो आप बोलोगे सर आज ही तो है मेरा बर्थ, यानी कि आज क्या है आपका बर्थडे है, है ना, क्या है आज का बर्थडे है, तो आप क्या करोगे? टाई फाई लगा के आओगे और मैं बोलूंगा आज क्या बात है, टाई फाई लगा के आ गए दोस्त, तो आप बोलोगे सर आज मेरा बर्थ है, बर्थ है ना, आज मेरा बर्थडे है, वेरी गुड। तो टाइफाइड के जीवाणु की खोज किसने की थी? रोवर्थ ने की थी, रोवर्थ है ना, वर्थ में हमें क्या लगाना है? टाइफाइड पहन के आना है, बिल्कुल इस प्रकार से। ये टाइफाइड है, इसका वर्थ है, है ना, सभी लोग हैप्पी बर्थडे बोल देना इसको, वर्थ है इसका। अगला देखो, विटामिन सी की खोज किसने की थी? विटामिन सी दोस्तों सी सी नहीं करना है आप, सी, विटामिन सी की खोज दो सेकंड आपको दिए जाते हैं। तब आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों होल कट। किसने की थी? होल कट। अब सी फॉर कैट नहीं बोल देना, अब कट बोलना है, सी फॉर कट, तो होल कट। और यहां पर देखो जरा सी में ये कट लगा है, यहां से कट, यहां पर पूरा है और यहां पर एक कट लग गया, तो होल कट, यहां पर होल है और कट लगा है। तो विटामिन सी की खोज किसने की थी? होल कट ने की थी। और विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो एस कार्बिक है। क्या है? एस कार्बिक। मैंने बोला कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो आपने बोला सर सी फॉर तो कार होता है और कार बिक रही है। मैंने बोला कार बिक रही है कि हाँ यस कार बिक रही है, तो एस कार बिक अम्ल, ठीक है, विटामिन सी का रासायनिक नाम भी हो जाएगा। और विटामिन सी की खोज की थी होल कटने, ऐसे भी याद करना है। रुधिर वर्ग की खोज किसने की थी? अब दोस्तों आपको ट्रिकी वे में याद करना है। आप लोग बोलते हैं कि मेरे नंबर कम क्यों आते हैं, आप कुछ नया करो, पढ़ते तो आप बहुत हो, लेकिन कुछ ऐसी चीजें याद करो जिसको जानते हुए भी आप पेपर में गलत करके आते हो। ऐसी trick से याद करो कि आपके माइंड में वो सेट हो जाए। आप लगातार बने रहे इस चैनल पर, आपको ट्रिकी trick वीडियो मिलेंगे। रुधिर वर्ग की खोज किसने की थी? रुधिर वर्ग यानी कि ब्लड ग्रुप। आप बोलते ना मेरा ब्लड ग्रुप है ए प्लस, है ना, ऐसे ही आपका ब्लड ग्रुप होगा। आप बोलोगे सर मुझे ब्लड ग्रुप की जरूरत है, बोलोगे ना कभी जरूरत पड़े तो बता देना। रुधिर वर्ग की खोज किसने की थी? तो आप बोलोगे सर मुझे ब्लड ग्रुप की जरूरत है, मैं बोलूंगा कब? आप बोलोगे सर कल।
बोले कल, हाँ, और मुझे कल लेके कहाँ करना है, लैंड करना है और दिल्ली जाना है। तो रुधिर वर्ग की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो सही है। रुधिर वर्ग यानी ब्लड ग्रुप की जरूरत कब है? कल है, तो कार्ल लैंडस्टीनर, ठीक है, डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। अगला बताना है दोस्तों आपको, इंसुलिन की खोज किसने की थी? दो सेकंड में आपको उत्तर का चयन करके कमेंट में लिख देना है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? तब आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बैटिन। बैटिन से नहीं लग रहा आपको बैटिंग, बैटिंग, बैटिंग कौन करते थे? सुनील गावस्कर। और यहां पर देखो इंसुलिन, इंसुलिन मतलब सुनील, ऐसे आभास नहीं हो रहा आपको, इंसुलिन, सुलिन, है ना। तो सुनील गावस्कर क्या करते थे? बैटिंग करते थे। तो इंसुलिन की खोज कौन करेंगे? बैटिन, बैटिन, बैटिंग से बैटिन, इंसुलिन, सुनील, है ना, गावस्कर बैटिंग करते थे, ये बैटिंग, ठीक है। अब बताना है आपको जीवाणु की खोज किसने की? जीवाणु। अब मैं थोड़ा सा हिंट देता हूं आपको कि इस संसार में प्रत्येक जीवाणु को जीने का हक है, हक है कि नहीं है? आप थोड़ा सा सोचो। प्रकृति ने किसी जीवाणु को यहां पर भेजा है, धरती पर बनाया है, तो उसको जीवन जीने का हक है। तो जीवाणु की खोज कौन करेंगे? जल्दी से बता देना। और आपका बिल्कुल सही आंसर आपने बता दिया है, trick आपने भी लगा ली है, ल्यूवेन हॉक, है ना। जीवाणु को जीने का क्या है? हक है, हक, तो ल्यूवेन हॉक, ठीक है, जीवाणु को जीने का हक है। टी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला बताना दोस्तों, डीएनए की खोज किसने की थी? डीएनए, तो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों जेम्स वाट ने। किसने की थी? जेम्स वाट। ये देखो मिस्टर सुधीर चौधरी जी न्यूज के, है ना, ये क्या करते हैं? डीएनए टेस्ट करते हैं, न्यूज का डीएनए, डीएनए टेस्ट करते हैं और सबकी बाट लगा देते हैं, और जिसका बनता था बिगड़ता था सबका किरकिरा कर देते। क्या करते थे? किरकिरा। तो डीएनए, डीएनए की खोज कौन करेंगे? जेम्स वाट, क्योंकि ये डीएनए में वाट लगा देते हैं और किरकिरा कर देते हैं, तो क्रिक, जेम्स वाट क्रिक, ठीक है। अब बोलना नहीं आप कभी डीएनए, बोले डीएनए सर ने बताया था कि डीएनए में वो क्या करते, वाट लगा देते सबकी, है ना। आप भी देख लेना सुधीर चौधरी का डीएनए टेस्ट जी न्यूज पर। तो जेम्स वाट आपने भी देखा होगा। अगला बताना है दोस्तों, विटामिन डी की खोज किसने की थी? विटामिन डी की खोज, तो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या? हॉपकिंस। किसने की थी? हॉपकिंस ने की थी। और विटामिन डी का जो रासायनिक नाम है वो कैल्सीफेरॉल है। क्या है? कैल्सीफेरॉल। और कैल्शियम आपको मिलता है सूर्य से, ठीक है। लेकिन यहां पर विटामिन डी और डी फॉर डैडी, और जो डैडी होते हैं आपके डैडी, वो घर के हाफ किंग, किंग होते हैं, फुल नहीं होते। अब बोल नहीं देना, आप डैडी से पूछ लेना थोड़ी सर, आप डैडी आप घर के हाफ किंग हो? डैडी बोलेंगे हाँ हाफ किंग है, हाफ किंग और फिर बोलना कि हाँ <laughs> बाकी हाफ किंग कौन है, तो वो बोलेंगे यहाँ पर इस चित्र में कि हाफ किंग आपकी मम्मी और हाफ किंग मैं हूं, ठीक है। तो डी फॉर डैडी और डी डी क्या रहते हैं, हाफ किंग रहते हैं घर के। तो विटामिन डी की खोज हॉपकिंस ने की थी, हॉपकिंस याद कर लेना है दोस्तों। फनी trick जैसे भी याद हो, याद होनी चाहिए। होम्योपैथिक की खोज किसने की थी, प्रश्न क्रमांक 14। होम्योपैथिक की खोज, चार विकल्प हैं और आपको बताना है, और आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर आ, विकल्प नंबर आ यानी कि हनी, हैनीमैन। अब हनीमून नहीं बोल देना, नहीं तो बोले सर मैं तो हनीमून मनाने जा, ऐसा नहीं है। होम्यो, होम्यो आया आपका होम, होम में कौन रहता है, मैन रहते हैं, लेकिन और कोई भी रहता है। यहां पर देखो ये है होम, यहां पर मैन भी रहते हैं और हैन भी रहते हैं। हैन से हैनी मैन, हैनी मैन, है ना। होम में कौन रहते हैं, हैनी रहते हैं और मैन, तो हैनी मैन। होम्योपैथिक की खोज किसने की थी, हैनी मैन ने, ठीक है, याद हो गया आपको। अगला देखते हैं, अगला है दोस्तों एस्प्रिन की खोज किसने की थी। अगर आपको याद हो रहे हैं, अगर वास्तव में आपको याद हो रहे हैं तभी लाइक करना, ठीक है, नहीं हो रहा है तो बिल्कुल भी नहीं करना। और वीडियो को लाइक करके, सब्सक्राइब करके, शेयर करके कमेंट में बता देना सर मुझे बहुत पसंद आया आपकी trick, तो और भी बहुत सारी trick आपके लिए बना करके लाऊंगा, प्रयास करूंगा रातों रात जाग कर आपको trick बनाऊंगा। सिर्फ आपको कमेंट में बताना है एस्प्रिन की खोज किसने की थी, ड्रेसर, बैटन, हॉपकिंस, ल्यूवेनहॉक। तो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, आपने बताया ड्रेसर। ड्रेसर यानी कि होता है ड्रेस, है ना, ड्रेस। और ड्रेस में यहां पर क्या है, एस्प्रिन। तो आप ड्रेस अगर आपकी ढीली हो तो आप पिन लगा लेते हो। मम्मी पापा बोलते ढीली है थोड़ा पिन लगा लो बेटा, बोलते। तो एस्प्रिन की खोज ड्रेसर ने, ये है ड्रेस, आप ड्रेस पहने हो और ढीली हो रही तो थोड़ा सा पिन लगा लेना, है ना, ड्रेस में पिन लगाना है, तो एस्प्रिन की खोज ड्रेसर। अब दोस्तों यहां पर अपने प्रश्न जो है वो खत्म होते हैं, क्योंकि वीडियो ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है ताकि आप बोर ना हो, है ना। अब आपको टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ना है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है, सर्च कर लेना है IAS study trick और ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। और दोस्तों आप इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं सुमित जैन, है ना, Sumit Jain self study classes, WhatsApp number दिया है तो व्हाट्सअप से जुड़ सकते हो। और फेसबुक पे सुमित जैन सर्च करना है और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना है। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट के माध्यम से एक कमेंट जरूर बताना है, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।
तो साथ ही जो भी साथी प्लस क्लास लेते हैं, है ना, added feature and plus subscription, अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको एक वर्चस्व नाम से दोस्तों करंट अफेयर्स से संबंधित, समसामयिकी की सम, से संबंधित पत्रिका भी आपको मिलती है। इस पत्रिका के माध्यम से आप अपना करंट अफेयर्स भी कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए ही उपलब्ध होगा। साथ ही दोस्तों यहां पर अगर बात करें कि ये जो आपकी क्लासें हैं, जो बैच चल रहे हैं, वो देखो MP SI के बैच चल रहे हैं दोस्तों दो अक्टूबर से, इनको आप इनको भी आप देख सकते हैं। MP SI के बैच चल रहे हैं, है ना, दो अक्टूबर से MP police constable, MP PSC, MP PSC, है ना, इस सारे के सारे कोर्स यहां पर चल रहे हैं दोस्तों, इनको भी आप देख सकते हैं। एमपी पुलिस कांस्टेबल यहां पर दिया है सात अक्टूबर, दस अक्टूबर से ये चल रहे हैं, है ना, ये ये कोर्स आप देख सकते हैं। ये सारे बैच कोर्स आप क्या हो चुके हैं दोस्तों, आपको मिल सकते हैं, ठीक है। आप सब्सक्रिप्शन लें। और दोस्तों यहां पर MP SI का बैच एक तीन नवंबर से भी स्टार्ट होने वाला है, MP PSC का चार नवंबर से, है ना, MP PSC का फिर छह नवंबर से ये मिलेगा। और दोस्तों MPPSC फाउंडेशन बैच ये ग्यारह नवंबर से, MPPSC मेंस का बैच सत्रह नवंबर से, MPPSC फाउंडेशन बैच अठारह नवंबर, है ना, फॉरेस्ट सर्विस ये उन्नीस नवंबर, एमपी कांस्टेबल का बीस नवंबर और MPPSC मेंस का ये चौबीस नवंबर। ये सारे बैच स्टार्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों अभी आपको लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और वहां से सब्सक्रिप्शन लेकर के दोस्तों एक बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। और दोस्तों यहां पर बहुत सारे पेड कोर्स आपको उपलब्ध हैं। जैसे बात करें अगर आप एक मंथ के लिए पेड कोर्स लेते हैं दोस्तों तो यहां पर आपको फीस दी है सोलह सौ रुपए एक मंथ के लिए, ठीक है। लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक कोड दूंगा जिसमें आपको दस परसेंट लेस मिलेगा। दस परसेंट लेस होकर के आपको ये चौदह सौ चालीस रुपए में मिल जाएगा, ठीक है। तीन मंथ के लिए अगर आप लेते हैं तो ये चार हजार रुपए का होता है, है ना, और दस परसेंट लेस के बाद आपको छत्तीस सौ रुपए मिलेगा। फिर छह मंथ के लिए लेते हैं तो बहत्तर सौ रुपए में ये रखा गया है, लेकिन कोड यूज करेंगे तो दोस्तों आपको ये छह हजार चार सौ अस्सी रुपए में और बारह मंथ के लिए ये आठ हजार आठ सौ रुपए में रखा गया तो आपको यहां पर सात हजार नौ सौ बीस रुपए में मिलेगा, ठीक है। और पूरे चौबीस मंथ यानी कि दो साल के लिए बारह हजार आठ सौ के लिए आठ सौ इसका प्राइस रखा गया है, लेकिन दस परसेंट लेस के बाद ग्यारह हजार पांच सौ बीस रुपए में मिलेगा। अब दोस्तों आपको करना क्या है, दस परसेंट लेस के लिए आपको मैं कोड दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, उसको यूज करना है और उसके बाद आप बहुत सारी सब्सक्रिप्शन में दस परसेंट का लेस पा सकते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में Unacademy का लर्निंग ऐप मिल जाएगा, वहां से आपको उसको लेना है। फिर ही मैं live test, live class, doubt solution सारी चीजें आपको मिलेंगी, साथ ही सब्सक्रिप्शन भी आपको लेना है और वहां पर दोस्तों टॉप एजुकेटर के द्वारा आपका अध्ययन करवाया जाएगा, आपके डाउट सेशन, आपकी मैगजीन, सारी चीजें यहां पर मिलेंगी, ठीक है। तो अभी लर्निंग ऐप डाउनलोड करें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें।
Unacademy. Let's crack it.